अगर आप भी घुटनों के दर्द से परेशान हैं तो सिर्फ दिन में एक बार लगा लेना दोस्तों, घुटनों का दर्द धीरे धीरे करके बिल्कुल गायब हो जाएगा, एकदम ठीक हो जाएगा। घुटनों के दर्द की समस्या जिनको होती है उसकी पीड़ा वो ही समझ सकता है दोस्तों जिनको दर्द होता है, क्योंकि उठने बैठने में, चलने फिरने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, यहाँ तक कि आपके घुटनों में बैठे बैठे भी पेन होता रहता है। अगर आपको भी ये समस्या है तो आप इस नुस्खे को एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करना। बेहद ही रामबाण सा ये नुस्खा है दोस्तों। और घुटने और जोड़ों का दर्द, हड्डियों का दर्द, जिनके घुटनों का जैसे ग्रीस होता है ना वो कम हो जाता है, तो इससे वो भी बनने लग जाएगा। घरेलू नुस्खा है, बिल्कुल घर की चीज़ों से हम बनाएंगे, लेकिन आप जब इसका इस्तेमाल करेंगे ना तो आपको फ़ायदा बहुत होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको दो तरीके बताने वाली हूँ। तो पहले हम ये नुस्खा तैयार करने के लिए इसकी सामग्री देख लेते हैं। इसकी सामग्री में हमें यहाँ पे सबसे पहले जो हमने लिया है ये है सौंठ पाउडर, यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। बहुत ही बढ़िया होता है जोड़ों के दर्द के लिए, शरीर में कैसा भी दर्द हो तुरंत फायदा मिलता है, ऐसी चीज़ है सौंठ पाउडर दोस्तों। तो मैं तो यहाँ पे आपको बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा नुस्खा बनाना बता रही हूँ। आपको क्या करना है, जैसे मैंने यहाँ पे सौंठ पाउडर लिया, आपको एक बार में 10 ग्राम सौंठ पाउडर का इस्तेमाल करना है। जब भी आप बाजार से लेकर आए तो वजन मैं आपको बता रही हूँ, इतनी मात्रा में आप लेकर आ जाएं। ये नुस्खा आजमा ले पहले, बाद में आप और बना सकते हो। 10 ग्राम ही आपको यहाँ पे काली मिर्ची का पाउडर लेना है, इनके साथ में सौंठ पाउडर के साथ में दोनों की जो मात्रा है वो सेम लेनी है। काली मिर्ची का पाउडर भी जो है दोस्तों आपकी सेहत के लिए अच्छा होता है। अगर आप इस तरीके से इस्तेमाल करते हो तो आपके घुटनों में बहुत जल्दी फायदा होने वाला है। जो भी चीज़ें मैं ले रही हूँ ये आपको ज़रूर लेनी है ये नुस्खा तैयार करने के लिए। इसमें से आप कोई भी एक भी चीज़ जो है स्किप नहीं कर सकते हो। अगली चीज़ है हमारे पास यहाँ पे दोस्तों बबूल का गोंद। बबूल का जो गोंद होता है ना बहुत ही ताकतवर होता है, शक्तिदायक होता है। इससे क्या होता है, अगर आपके घुटनों में ग्रीस कम हो गया है ना तो उसकी भी जो है ये बढ़ोतरी करता है, ग्रीस बनने लग जाता है जॉइंट के अंदर, घुटनों के अंदर। हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, शरीर को भी ये ताकत देने वाला होता है। तो आपको जो है ना इसका इस्तेमाल ज़रूर करना है। और बबूल गोंद का इस्तेमाल तो अगर आपकी हड्डियों जोड़ों की दिक्कत है ना तो आप लाकर रख लें 100 ग्राम, और रोज़ाना जो है ना इसके 2-4 दाने उठाकर आप मुंह में डालकर उसको जैसे टॉफ़ी खाते हैं ना इस तरीके से आप उसको चूसते रहना, उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। क्या होता है, किसी किसी को जैसे सौंठ पाउडर है, काली मिर्ची पाउडर है, ये सूट नहीं होते हैं क्योंकि सबकी शरीर की तासीर अलग होती है। अगर आपको भी ऐसा लग रहा है आपको ये चीज़ें नहीं लेनी है बाकी की, तो आप सिर्फ गोंद लाकर भी 100 ग्राम ले आना एक बार, उसका इस्तेमाल रोज़ाना आप 2-4 डली मुंह में डालकर चूपते चूपते इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो। टाइम लगेगा थोड़ा, लेकिन आप एकदम ठीक हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमने क्या किया, बबूल गोंद भी 10 ग्राम ले लेना है, उसका हमने पाउडर बना लिया है।
तो ये भी इसमें हमें 10 ग्राम ही ले लेना है। तीनों चीज़ों की जो मात्रा है वो सेम रहेगी, लेकिन बबूल गोंद जो है इसको आपको कच्चा ही पीस कर लेना है, यहाँ पे पकाना नहीं है बिल्कुल भी, सिर्फ कच्चा ही इस्तेमाल करना है, क्योंकि हम इसे घुटने और जॉइंट के दर्द के लिए ले रहे हैं, इसलिए आपको यहाँ पे इसको पकाकर इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ कच्चा इस्तेमाल करना है। अगली चीज़ हम लेंगे वो लेंगे दोस्तों सेंधा नमक। इसमें आप सिर्फ सेंधा नमक का ही इस्तेमाल कर सकते हैं। सेंधा नमक आपको कितना लेना है, 5 ग्राम। जैसे आपने बाकी की जो चीज़ें ली हैं वो 10-10 ग्राम ली है ना, नमक आपको उनसे आधी क्वांटिटी में लेना है, जैसे 5 ग्राम। 5 ग्राम इसमें नमक डाल लेंगे। आप जो है ना, जैसे मैंने वजन बताया है इस हिसाब से आप बनाकर रखें। सप्ताह भर के लिए ये नुस्खा तैयार हो जाएगा। इतने में ही आपको जो है इसका फ़ायदा नज़र आने लगेगा। अगर आपको लगे इससे फ़ायदा हो रहा है तो आप इसे और बनाकर कुछ दिन और इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया नुस्खा आपको मैं बता रही हूँ ये। और यहाँ पे जैसे हम जो चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं ना, अगर आप इन्हें साबुत लाकर घर में पीस कर इस्तेमाल करती हैं तो आपको जो है ना इसका पता रहेगा कि हमने जो है प्योर चीज़ें ली हैं। पाउडर लेकर आते हैं तो कोई पता नहीं रहता है, बाज़ार में मिलावटी चीज़ें भी मिल जाती हैं। अगर घर में ही आप बना सकते हो ना ये सारी चीज़ें कूट कर पीस कर, तो इन्हें घर में लाकर बनाकर फिर तैयार करना, जिससे आपको इससे पूरा पूरा फ़ायदा मिले। अब इसकी कितनी मात्रा आपको लेनी है और किस तरीके से आपको ये किसके साथ में लेना है वो चीज़ें यहाँ पे आपको बता रही हूँ, तो आप ध्यान से देखना। 5 ग्राम के अंदाज से आपको ये मिक्स निकाल लेना है, एक अलग से आप कटोरी में निकाल लें और इसमें आप 1 से 1.5 चम्मच शहद मिक्स कर लें। शहद भी जो है आपका अच्छे ब्रांड का होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए, तभी आपको ये जो नुस्खे हैं ये पूरा फ़ायदा देते हैं दोस्तों। ये नुस्खा आप दिन में 2 बार लेने के लिए एक ही बार बनाकर तैयार कर लें, लेकिन जो पाउडर आपने बनाया है मिक्स करके उसको आप किसी छोटे डब्बे में भरकर रख लें, ढक्कन लगाकर, और रोज़ाना आपको 5 ग्राम पाउडर का ही इस्तेमाल करना है। इस तरीके से शहद डालकर इनको अच्छे से मिलाना। जब ये पूरी तरह से अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद में आपको ये 2 बार में दिन में लेना है। एक तो आप सुबह के समय जैसे खाना वाना खा लेते हैं उसके बाद में इसे चाट कर खाएं, और एक आप शाम को जो है सोने से पहले इसे चाट कर खा सकते हो। उसके बाद में आप कुल्ला वगैरह कर ले, क्योंकि ये मीठा रहता है। लेकिन पानी वानी आपको जो है इसके ऊपर से नहीं लेना है। जब आप चाट कर इसे खाएंगे तो आप कुल्ला तो कर सकते हो, लेकिन पानी वानी ना पीना एक आध घंटे के लिए। उसके बाद में आप गुनगुना पानी जो है ले सकते हो। तो इसी तरीके से आपको ये जैसे शुरुआत में 7 दिन के लिए आप बनाएंगे, उसके बाद में आपको अगर फ़ायदा नज़र आता है ना तो आप इसे इसकी सारी क्वांटिटी बढ़ाकर आप महीने भर के लिए बनाकर रख लें और रोज़ाना इसका इस्तेमाल इसी तरीके से करें। दूसरा, आपको इंस्टेंट रिलीफ देने के लिए यहाँ पे मैं एक ऑयल बनाकर बता रही हूँ दोस्तों।
जिसे आप लगाएंगे ना तो आपको तुरंत एक से दो दिन में ही दर्द में फ़ायदा नज़र आ जाएगा। सरसों के तेल में आपको एक चम्मच अजवाइन, एक चम्मच सौंठ पाउडर और एक चम्मच कलौंजी, जिसका इस्तेमाल हम अचार वगैरह के लिए करते हैं वो, बस यहाँ पे तीन चीज़ें आप डाल लेना। इसको आपको गैस पे रखना है। गैस पे रख के बिल्कुल धीमी आंच पर कम से कम चार पाँच मिनट पकने देना, जिससे कि जो चीज़ें हमने इसके अंदर डाली हैं ये अच्छे से पक जाएं। हाँ, एक बात और, जब आप तेल में सारी चीज़ें डालें तो उनको गर्म करने से पहले अच्छे से मिक्स कर लेना, नहीं तो इसके अंदर लम्स हो सकते हैं, ये चीज़ आप ध्यान रखना। अब हमने ये पका लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है जिससे कि सारी चीज़ें जल जाएं, नहीं, हमें सिर्फ इसके फ़ायदे लेने हैं। तो इसको धीमी आंच पे थोड़ी सी देर पकने दें जब तक ये सारी चीज़ें सुनहरी कलर की हो। उसके बाद में इसको आप ठंडा करके और इसको छान लेना छलनी से, और ठंडा करके जार में भर के रख लेना। आपको रोज़ाना थोड़ा थोड़ा तेल लेकर अपने घुटनों की, जोड़ों की, जहाँ पे भी आपको दर्द है, हल्के हल्के हाथों से मसाज करवानी है दोस्तों। घर में आप दूसरे मेंबर की सहायता ले सकते हो या फिर खुद कर सकते हैं तो खुद भी कर ले। इस तरीके से रोज़ शाम को आप मसाज करके ऊपर से कॉटन के कपड़े से या जो गर्म पट्टी आती है उससे कवर करके सो सकते हो। तो इस तरीके से आपके कपड़ों में भी तेल नहीं लगेगा और घुटने का जो दर्द है आपका धीरे धीरे करके वो भी कम हो जाएगा। जब भी आप ये नुस्खा आजमाने लगे ना तो कम से कम दो तीन महीने लगातार आजमाना, तभी बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।